नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel पर PCMB digital Gurukul. Hindi व्याकरण क्लास नौ worksheet number 86 15 February. अगर आपको वीडियो पसंद आए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बाकी वीडियोस देखने के लिए अलग प्लेलिस्ट अवश्य देखिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर भी कीजिएगा। नीचे देखिए गद्यांश में कुछ समास युक्त शब्द, इन शब्दों को ढूंढकर लिखना है और समास विग्रह कर उनमें कौन सा समास प्रयुक्त है यह भी लिखना है। तो आइए पहले गद्यांश देखते हैं। जानवर में गधा सबसे ज़्यादा बुद्धिहीन क्यों समझा जाता है? हम जब किसी आदमी को परले दरवाजे का दर्जे का बेवकूफ़ कहना चाहते हैं तो उसे गधा कहते हैं। गधा सचमुच बेवकूफ़ है या उसके सीधेपन, उसकी निरापद सहिष्णुता ने उसे यह पदवी दी है, इसका निश्चय न किया जा सकता। गायें सींग मारती है, ब्याही हुई गायें तो अनायास ही सिंहनी का रूप धारण करती हैं। कुत्ता भी बहुत गरीब जानवर, लेकिन कभी कभी उसे भी क्रोध आता है, किंतु गधे को कभी क्रोध करते न सुना। जितना चाहो गरीब को मारो, चाहे जैसी खराब सड़ी हुई घास खाने को डालो, उसके चेहरे पर कभी असंतोष नहीं होता। बैसाख में चाहे एक आध बार कुलेल कर लेता हो, पर हमने तो उससे कभी खुश होते नहीं देखा। उसके चेहरे पर एक विषाद स्थायी रूप से छाया रहता है। सुख दुख हानि लाभ किसी भी दशा में वह नहीं बदलता। ऋषि मुनियों के जितने गुण हैं वे सब उसी में पराकाष्ठा को पहुंच गए हैं, पर आदमी उसे बेवकूफ़ कहता है। सद्गुणों का इतना अनादर न देखा। कदाचित सीधापन संसार के लिए उपयुक्त नहीं। देखिए ना भारतवासियों की अफ्रीका में क्या दुर्दशा हो रही है। क्या अमेरिका में उन्हें घुसने नहीं दिया जाता? क्यों नहीं घुसने दिया जाता? बेचारे शराब नहीं पीते, चार पैसे कुसुमे के लिए बचा कर रखते हैं, जी तोड़कर काम करते हैं, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते, चार बातें सुनकर गम खा जाते हैं, फिर भी बदनाम है। कहा जाता है वे जीवन के आदेशों को नीचा करते हैं। अगर वे भी ईंट का जवाब पत्थर से देना सीख जाते तो शायद सभ्य कहलाने लगते हैं। जापान की मिसाल सामने है, एक ही विजय ने उसे संसार की सभ्य जातियों में गण्य बना दिया। लेकिन गधे का एक छोटा भाई और भी है जो उससे कम ही गधा है, और वह है बैल, जिसके अर्थ में हम गधे का प्रयोग करते हैं। कुछ उसी से मिलते जुलते अर्थ में बच्चा के ताऊ का भी प्रयोग करते हैं। कुछ लोग बैल को शायद बेवकूफ़ों में सर्वश्रेष्ठ कहेंगे, मगर हमारा विचार ऐसा न है। बैल कभी कभी मारता भी है, कभी कभी आइडिया अडियल बैल भी देखने में आता है, और कई बार रीतियों से अपना असंतोष प्रकट कर देता है, तो उसका संस्थान जो स्थान है वो गधे से नीचा होगा। आपको इस गद्यांश के शब्द लिखने हैं जिसमें समास युक्त हो, समास विग्रह और समास भेदों का नाम। तो देखो बेटा, इस गद्यांश में प्रयुक्त हुए शब्द जैसे कि बुद्धिहीन, समास का विग्रह करेंगे तो बुद्धि से हीन, और समास भेद का नाम होगा तत्पुरुष समास। समास सुख दुख, सुख या दुख, द्वंद्व समास। हानि लाभ, हानि या लाभ, द्वंद्व समास। ऋषि मुनियो, ऋषि और मुनियो, द्वंद्व समास।
भारतवासियों, भारत के वासियों तत्पुरुष समास। लड़ाई झगड़ा, लड़ाई और झगड़ा द्वंद्व समास। दुर्दशा बुरी है जिसकी दशा, कर्मधारय समास। सद्गुण, सत अच्छे हैं जो गुण, कर्मधारय समास। सर्वश्रेष्ठ, सभी में श्रेष्ठ तत्पुरुष। असंतोष, संतोष के बिना तत्पुरुष। और दूसरे प्रश्न में आपको वो समास के भेद बताने थे जिनके ऊपर एग्जाम्पल नहीं आए, जैसे अव्ययीभाव समास एडवर्बियल कंपाउंड, द्विगु समास न्यूमरल कंपाउंड और बहुव्रीहि समास एट्रीब्यूटिव कंपाउंड। और इसी के साथ बेटा ये हिंदी की वर्कशीट समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तथा हमें सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद।